परमाणु परीक्षण कर दुनिया को आंख दिखाने वाला उत्तर कोरिया शायद अब सुधरने लगा है, अपने पड़ोसी देश से रिश्ते सुधारने लगा है। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि दक्षिण कोरिया की बातचीत के प्रस्ताव को कई बार ठुकराने वाले Kim Jong उन अब बातचीत को राजी हो गए हैं और इसी सहमति पर कल दोनों देशों के बीच उच्च स्तरीय बैठक होगी।
उत्तर कोरिया हर बार अमेरिका के साथ साथ दक्षिण कोरिया को भी आंख दिखाता था, अपनी धमकियों से अपने पड़ोसी देश को भी डराता था। बावजूद इसके दक्षिण कोरिया ने हमेशा ही Kim Jong को शांति का पैगाम भेजा, लेकिन कई बार शांति के प्रस्ताव को ठुकराने वाले किम इस बार थोड़े नरम पड़ गए हैं। Kim Jong ने बातचीत के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया है, जिसके तहत अब दोनों देश मंगलवार को उच्च स्तरीय बैठक करने जा रहे हैं। इस बैठक के लिए उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया प्रतिनिधिमंडल के स्वरूप पर सहमत हो गए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उत्तर कोरिया ने कल अपने 5 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल के बारे में दक्षिण कोरिया को बता दिया है। उत्तर कोरिया की ओर से री सॉन ग्वान इस बैठक की अगुवाई करेंगे, तो वहीं दक्षिण कोरिया ने एकीकरण मंत्री चो मयोंग ग्योन की अगुवाई में अन्य 4 सदस्यों का प्रतिनिधिमंडल तैयार किया है। आपको बता दें कि नए साल के मौके पर दिए गए अपने भाषण में किम ने दक्षिण कोरिया के साथ बातचीत के लिए हाथ आगे बढ़ाया था और फरवरी में होने वाले विंटर ओलंपिक में दल भेजने पर विचार करने की बात की थी। साथ ही किम ने दक्षिण कोरिया को सलाह दी थी कि दोनों कोरियाई देशों के अधिकारियों को संभावनाएं तलाशने के लिए मिलना चाहिए। किम की इस पहल का स्वागत करते हुए दक्षिण कोरिया ने उत्तर कोरिया के सामने बातचीत का प्रस्ताव रखा था, जिसे किम ने स्वीकार कर लिया। तो अब देखना होगा कि इस बातचीत से दोनों देशों में जमी कड़वाहट की बर्फ कितनी पिघलती है। DB Live की रिपोर्ट।